हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। फरवरी 2024 का Monthly Current Affairs का पार्ट वन लेकर के मैं आ चुका हूं आपके सामने। एक बार से सभी लोग जुड़ जाइए, वीडियो को, सेशन को शेयर कर दीजिए, क्लास को शेयर कर दीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाएं। अच्छा, एक चीज़ और, चूंकि ये Monthly Current Affairs है और इसमें बहुत सारे लोग बाद में वीडियो देखते हैं, बाद में क्लास लेते हैं, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा तो आपके कमेंट्स नहीं लूँगा, लेकिन आप लोग जो है कोशिश करते रहना, बीच-बीच में आंसर करते रहना। अगर कोई डाउट आता है किसी का तो दो चार बार उसमें कमेंट कर देना, तो मैं देख लूंगा, अगर नज़र पड़ जाएगी तो वो डाउट आपका क्लियर कर दिया जाएगा, ठीक है। बाकी बहुत ज़्यादा आप लोग का कमेंट नहीं पढ़ा जाएगा, मैं यहाँ पर सेशन को शुरू करूंगा और खींचता चलूंगा, ठीक है जी। चलिए, तो आयुष झा आ चुके हैं, इसके बाद फिर लाल बहादुर शास्त्री, अच्छा लाल बहादुर शास्त्री जी आ गए हैं, विजय, विवेक कुमार आ गए हैं। एक बार से सेशन को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, फिर हम लोग फटाफट से शुरू करते हैं, ठीक है जी। चलिए, तो mjt ऐप पर इसकी क्विज वगैरह मिलेगी ही, शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने आपकी स्क्रीन पर है और पहले क्वेश्चन का आपको जवाब देना है। चलिए, पहला क्वेश्चन है, वित्त मंत्रालय ने आर्थिक सर्वेक्षण के बजाय इस बार कौन सी रिपोर्ट, रिपोर्ट जारी की हुई है? आप जानते हो हर बार आर्थिक समीक्षा रिपोर्ट आती है, लेकिन इस बार चूंकि अंतरिम बजट आया हुआ है तो बहुत ज्यादा बड़ा बजट भी नहीं था, बहुत ज्यादा लंबे समय के लिए भी नहीं था, मतलब पूरा पूरा वित्तीय वर्ष के लिए तो था नहीं, तो बजट भी जब अंतरिम आया है तो इस वजह से एक रिपोर्ट पब्लिश करके छोटा सा ही आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पब्लिश की गई है। इसका नाम क्या है? भारतीय अर्थव्यवस्था एक समीक्षा, या इंडियन इकोनॉमी ए रिव्यू, या भारतीय अर्थव्यवस्था संपूर्ण अर्थव्यवस्था, या भारतीय अर्थव्यवस्था एक उद्देश्य। तो ये आप कहोगे पहला ऑप्शन करेक्ट है, भारतीय अर्थव्यवस्था एक समीक्षा, इंडियन इकोनॉमी ए रिव्यू नाम से एक आर्थिक समीक्षा रिपोर्ट जारी हुई है। इस बार आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट पूरा डिटेल में नहीं पब्लिश हुई है। इसमें क्या प्रमुख बातें नहीं, तो सबसे पहले तो जारी कौन करता है ये बात ध्यान रखना, मुख्य आर्थिक सलाहकार जो होते हैं, जो वित्त मंत्रालय के होते हैं, इनके द्वारा जारी किया जाता है। वर्तमान में है वी अनंत नागेश्वरन, इनका नाम ही डायरेक्ट पूछा जा सकता है आपसे। इन्होंने ये रिपोर्ट तैयार की है और इसमें भारत के पारंपरिक रूप से केंद्रीय बजट से पहले प्रस्तुत किया जाने वाला है चीज, ठीक है जी। तो एक फरवरी को बजट पेश हुआ, अभी बजट के बारे में आगे हम लोग डिटेल में जानेंगे। भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक सीपीआई 2023 में भारत किस स्थान पर है? करप्शन परसेप्शन इंडेक्स में भारत किस स्थान पर है? आप कमेंट भी करते रहो, ठीक है। गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। चलिए कमेंट भी करते रहो आप लोग। देखो इसमें जो भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक है, करप्शन परसेप्शन इंडेक्स, इसको ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी किया जाता है और इसमें यह बताया जाता है कि कौन सा देश भ्रष्ट देशों के मामले में किस लिस्ट पे है। भारत जो है ये तिरानवेवें स्थान पर है, तिरानवेवें स्थान पर है, इसको उनतालीस रेटिंग मिली हुई है, उनतालीस स्कोर मिला हुआ है आउट ऑफ हंड्रेड, ठीक है। आप देखोगे यहाँ थर्टी नाइन स्कोर मिला है और नाइन्टी थ्री स्कोर मतलब नाइन्टी थ्री रैंकिंग है।
भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में टॉप पर कौन है? डेनमार्क है, सेकंड पर फिनलैंड है, थर्ड पर है न्यूजीलैंड। भारत का स्थान तिरानवेवां। जारीकर्ता पूछा जाता है, जारीकर्ता नाम याद रखना। अगला, हाल ही में हेमंत सोरेन ने इस्तीफा दे दिया है झारखंड के मुख्यमंत्री पद से, तो बताइए अब इनकी जगह पर नए मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? तो झारखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बन गए हैं? चंपई सोरेन। कौन? चंपई सोरेन। ये भी झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी से ही हैं, एक्चुअली में इन्हीं के करीबी हैं। और आज के टाइम पर अगर बात करें तो ये हेमंत सोरेन है, ये चंपई सोरेन है। हेमंत सोरेन अभी इस्तीफा दे दिए हैं। ये मुख्यमंत्री थे झारखंड के, ईडी वगैरह का केस इन पर चल रहा है, इसलिए उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। अच्छा, महागठबंधन की वहां पर सरकार है जिसमें झारखंड मुक्ति मोर्चा, इंडियन नेशनल कांग्रेस और आरजेडी, ठीक है, ये तीनों पार्टी मिलकर के सरकार बनाई हुई है। ओके, आगे, मलेशिया का सत्रहवां राजा किसे चुना गया है? मलेशिया के सत्रहवें किंग कौन बन गए हैं? मलेशिया आप अगर न जानते हो तो साउथ ईस्ट एशियन नेशन है एक, और यहाँ पर यहाँ पर देखो तो सबसे सत्रहवां राजा चुना गया है किसे? सुल्तान इब्राहिम को, ठीक है ना, सुल्तान इब्राहिम को। देखिए ये बन गए हैं सत्रहवें नंबर के राजा। इनसे नियुक्त होने से पहले देखो 2010 में ये जोहोर के सुल्तान के रूप में काम कर रहे थे। मलेशिया अगर आप देखना चाहोगे तो ये रहा अपना प्यारा भारत, यहाँ से आप इस साइड में आओगे तो यहाँ साउथ ईस्ट एशिया में मिलेगा आपको एक देश मलेशिया। यहाँ से ये ऊपर वाला ये हिस्सा ले लो, इतना ले लो, इतना, ठीक है, ये सभी देश मलेशिया पड़ता है। इसके नीचे ये पूरा इंडोनेशिया है, ठीक है। तो मलेशिया के ये राजा बने हुए हैं। कुआलालंपुर राजधानी होती है, रिंगित यहाँ की मुद्रा होती है, यहाँ की मुद्रा बहुत पूछी जाती है, ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट है, मुद्रा पूछी जाती है। अब देखो जैसे अभी यूपीपी का आज एग्जाम हो रहा है, आप देख रहे हो बहुत ही इजी ही क्वेश्चन पूछा जा रहा है कंपेरेटिवली। तो इसमें क्या होता है ना कि जब जो आसपास के आपके जो क्वेश्चंस आए रहते हैं, जैसे कौन कहाँ का राजा बना, कौन राष्ट्रपति बना, कौन प्रधानमंत्री बना, या कहाँ पर सत्ता जो है पलटी, सैन्य शासन हुआ, ये सब होते रहते हैं। बहुत सारे अफ्रीकी देश है, बहुत सारे ऐसे यूरोपियन देश है, छोटे मोटे, जो बहुत छोटे छोटे देश है जो आम जल्दी चलते चर्चे में नहीं आते हैं, तो वहां पर वहां की मुद्रा और वहां की राजधानी कई बार पूछ ली जाती है, ठीक है। जैसे रवांडा, युगांडा, इन सब की अफ्रीकी देश जो हैं उनकी राजधानियां बहुत बार पूछी जाती है, वहां की मुद्राएं पूछी जाती है। तो इसको आपको ध्यान में रखना होगा, जो भी चर्चे में आए उनकी मुद्रा आप याद रखिए। किस कंपनी ने दुनिया में पहली बार इंसानी दिमाग में चिप लगाई है? तो किसने लगाई है? न्यूरालिंक ने लगाई है। देखो यहाँ पर ये चार कंपनियों का नाम मैंने बताया, ये चारों ही एलन मस्क की कंपनी है। एलन मस्क तो आप अच्छे से जानते ही होंगे, एलन मस्क दुनिया के सबसे अमीर आदमी। न्यूरालिंक जो है इनकी कंपनी एक है, वो दुनिया में पहली बार इंसानी दिमाग में चिप लगाई है। ये बंदर से पबजी वगैरह खिलवा चुके हैं इससे पहले, ठीक है। ये क्या करेंगे, जो अगर मान लो नर्वस सिस्टम से जिसको प्रॉब्लम आएगी आने वाले समय में, तो ये माइंड को कंट्रोल करेंगे चिप के माध्यम से। तो ये पहला, दुनिया में पहला ब्रेन चिप प्रत्यारोपण है ह्यूमन में, ठीक है। जानवरों में ये ट्राई कई बार कर चुके हैं।
केंद्रीय बजट 2024-25 में कुल कितने रुपए का बजट पेश किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसके बारे में बहुत सारी डिटेल है, आप बहुत तसल्ली से इत्मीनान से पढ़िए। तो देखो 2024-25 का जो बजट था, सबसे पहली बात ये पूरा फुल बजट नहीं था, ये अंतरिम बजट था। क्या था? अंतरिम बजट था। अंतरिम बजट क्या होता है? अगर जब जिस जब सरकार का ये रहता है कि सरकार पलट सकती है, या फिर ये रहता है कि लोकसभा चुनाव लगा हुआ है, पूरा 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 टेन्योर नहीं मिलेगा, तो दो कंडीशन में फुल बजट ना ला करके अंतरिम बजट लाया जाता है। अंतरिम बजट थोड़े समय के लिए होता है। जब थोड़े समय के लिए होता है वो एक प्रकार से समझ लीजिए, क्योंकि सरकार जो है ना एक रुपए भी बिना संसद की संसद की जानकारी के एक रुपए भी खर्च नहीं कर सकती लीगली, ठीक है। इसीलिए जब एक साल का वित्तीय वर्ष कंप्लीट हो गया, जो इकतीस मार्च को इस बार कंप्लीट हो जाएगा 2023-24 वाला, तो उसके बाद चूंकि चुनाव होने हैं, मई जून तक हो जाएगा चुनाव, तो 31 मार्च के बाद 1 अप्रैल से लेकर के मई जून तक सरकार का खर्च कैसे चलेगा, सरकार पैसे जो खर्च करेगी वो कहाँ से आएंगे, उसके लिए होता है अंतरिम बजट, ठीक है ना। तो उस टाइम पीरियड के लिए जो चुनाव, लोकसभा चुनाव या नई सरकार का गठन जब भी होगा, उससे पहले पहले के लिए जो बजट होता है उसे अंतरिम बजट कहते हैं। इस बार का अंतरिम बजट जो है ये सैंतालीस दशमलव छह पांच लाख करोड़ का है, ध्यान रखना ये बजट है, ठीक है। इस पर मैंने वीडियो भी दी हुई है, लाखों लोगों ने इसको देखा हुआ है, आप लोग भी इसको जाकर देखिए, इसमें पूरा डिटेल में मैंने बताया हुआ है किसे क्या मिला, क्या कुछ योजनाएं वगैरह लाई गई हैं। हालांकि ये एक प्रकार से चुनावी भी कहा जाता है, क्योंकि इसके बाद ही चुनाव होना होता है, तो सरकार जो होती है वो वादे भी करती है बहुत सारी कि हम क्या-क्या करने वाले हैं, कहाँ पर कितना खर्च किया जा रहा है इसको भी देख लेते हैं। देखो इस बार कुल पूंजीगत व्यय जो है यह सोलह दशमलव नौ परसेंट बढ़ करके ग्यारह दशमलव ग्यारह लाख करोड़ हो गया है। क्षेत्र में अगर बात करें कि कैटेगरी वाइज कहाँ पर कितना खर्च किया जाएगा, तो रक्षा क्षेत्र में चार दशमलव चौवन लाख करोड़, कृषि और संबद्ध गतिविधियों में एक दशमलव चार छह लाख करोड़, पेंशन में दो दशमलव तीन नौ लाख करोड़, शिक्षा में एक दशमलव दो चार लाख करोड़, स्वास्थ्य के लिए नब्बे हजार करोड़, ब्याज भुगतान सबसे ज्यादा आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बजाय बताइए अंतरिम बजट 2024-25 जो जारी हुआ है इसमें इस अंतरिम बजट के अनुसार भारत सरकार सबसे ज्यादा खर्च कहां पर खर्च करेगी, सबसे ज्यादा व्यय भारत सरकार का इस बजट के अनुसार कहां पर होगा। तो आप हमेशा जब भी, चाहे इस साल का बजट हो चाहे किसी भी बार का बजट हो, सबसे ज्यादा जो अपना खर्च होता है वो ब्याज भुगतान पर होता है। ग्यारह दशमलव नौ लाख करोड़ का जो है ये ब्याज भुगतान किया जाएगा। ब्याज भुगतान मतलब मतलब जो हम लोगों ने आज तक लोगों से उधार लिए हुए हैं उनका जो इंटरेस्ट बना हुआ है, जो आप सुनते हो नहीं कि विश्व बैंक से इतना उधार लिए या एडीबी से ये समझौता हुआ, हमारे प्रोजेक्ट में एडीबी इतना पैसा उधार लगा रहा है, ऋण समझौता हुआ, ये वगैरह वगैरह, तो इतना सारा लोन जो हुआ है, उधार हुआ है, उन पर ब्याज देना पड़ता है। तो हर साल सरकार बजट में ब्याज का भी प्रावधान रखती है, तो इतना ये बजट में दिया जाएगा ब्याज।
बाकी ये मंत्रालय वाइज है, ये आपके सामने लिस्ट है, इसको वीडियो को पॉज करके आप रीड कर लीजिएगा। पीडीएफ तो मैं आपको दूंगा ही टेलीग्राम पर, वहां से भी पढ़ सकते हैं। छठा खेलो इंडिया यूथ गेम 2024 में किस राज्य ने सर्वाधिक मेडल जीता? सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए छठवां खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ कहां पर। जल्दी बताओ कमेंट करके, छठवां खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ कहां पर? Khelo India youth game, Khelo India youth game, Khelo India youth game, पढ़ोगे लिखोगे बनोगे नवाब, खेलोगे कूदोगे और तो क्या बनोगे, नवाब के बाप। चलो खेलो इंडिया यूथ गेम जो है इसका छठा संस्करण था। पहला संस्करण हुआ नई दिल्ली में, दूसरा संस्करण हुआ पुणे महाराष्ट्र में, तीसरा संस्करण हुआ गुवाहाटी में, चौथा संस्करण कहां पर हुआ? पंचकुला में, हरियाणा में, और पांचवा संस्करण कहां पर हुआ था? मध्य प्रदेश में। छठा संस्करण तमिलनाडु में हुआ था। कहां पर हुआ था? तमिलनाडु में। और इसमें सबसे ज्यादा मेडल किस राज्य ने जीता, ये क्वेश्चन है। तो सबसे ज्यादा मेडल जीता महाराष्ट्र में। ध्यान रखना, आयोजन हुआ था, आयोजन हुआ था तमिलनाडु में, <coughs> तमिलनाडु की कई सिटीज में ये हुआ था। खेलो इंडिया यूथ गेम जो है खेल मंत्रालय के द्वारा आयोजित किया जाता है। इस बार पूछा जाएगा आपसे कि मस्कट कौन था, शुभंकर किसे चुना गया था? तो शुभंकर थी वीरा मंगाई। वीरा मंगाई जो थी ये शुभंकर थी, ठीक है ना, वीरा मंगाई को शुभंकर चुना गया था। वुसु खेल नया शामिल हुआ है इस बार इसमें और 19 जनवरी से 31 जनवरी तक आयोजित किया गया है तमिलनाडु के कई जिलों में, ठीक है ना, चेन्नई, तिरुचि, मदुरै और कोयम्बटूर। सत्तावन गोल्ड के साथ महाराष्ट्र टॉप पर रहा, 48 सिल्वर और तिरपन कांस्य मेडल रहे। सेकंड पर तमिलनाडु रहा और थर्ड पर रहा हरियाणा। आगे, भारत में कितने आर्द्र भूमियों को जोड़ करके रामसर स्थलों की कुल संख्या 80 कर दी गई? देखो 75 रामसर साइट थे 2021 से, पिछले दो साल से 75 रामसर साइट थे। अभी पांच और रामसर साइट की घोषणा की गई है और टोटल अब संख्या हो गई है भारत में रामसर साइट की 80। तो ये पांच रामसर साइट जो है इसमें तीन आए हैं कर्नाटक से, दो आए हैं तमिलनाडु से। रामसर साइट क्या होती है पहले इसको समझ लो। एक्चुअली में जो वेटलैंड्स होते हैं दुनिया भर में, जो आर्द्र भूमियां होती हैं, उनको चिन्हित करने, करने के लिए, उनको प्रिजर्व करने के लिए, संरक्षित करने के लिए एक, एक प्रकार की एक स्कीम चलती है दुनिया भर में, ग्लोबली स्कीम कह सकते हैं। हुआ क्या था, दो फरवरी को, दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को एक कन्वेंशन हुआ था। ये रामसर कन्वेंशन कहलाया जाता है या वेटलैंड कन्वेंशन कहा जाता है। ये एक्चुअली में रामसर शहर में हुआ था। रामसर शहर जो है ये ईरान में है। तो ईरान के रामसर शहर में ये कन्वेंशन हुआ था वेटलैंड्स को लेकर के, आर्द्र भूमियों को लेकर के। आर्द्र भूमि क्या है, बहुत हिंदी पढ़ जा रही है, वेटलैंड अगर बहुत अंग्रेजी पढ़ जा रही है तो इसको आसान भाषा में ऐसे समझो कि जो ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर पशु पक्षी आकर के पानी पीते हैं, जहां पर जल भराव होता है तो लोग उसको खेतों की सिंचाई कर सकते हैं। मतलब कोई भी ऐसा आर्द्र भूमि जो नमी वाला युक्त भूमि हो, हो सकता है कोई झील हो, हो सकता है कोई तालाब हो, हो सकता है कोई ऐसे ही गीला वाला जो रीजन हो जहां पर पशु पक्षी जानवर जीव जंतु पेड़ पौधे सबको लाभ मिलता है। ऐसे चीजों को संरक्षित रखा जा सके, उनका संरक्षण किया जा सके, कभी वो सूखे ना या फिर लोग उसको गंदा ना करें।
<coughs> सॉरी, तो इसके लिए ये शुरू किया गया वेटलैंड। तो रामसर साइट जो है उसी को कहते हैं, ऐसी लिस्ट जो बनाई गई है। तो ऐसे में भारत के 75 ऐसे चिन्हित स्थल है इस रामसर साइट में, जैसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट होता है ना, वैसे ही ये होता है। अब ये पांच जो है ये यहाँ पर देख लो, मगदी केरे संरक्षण रिजर्व कर्नाटक का, अंक समुद्र पक्षी संरक्षण कर्नाटक का, अघनाशिनी मुहाना कर्नाटक का, तो तीन तो है कर्नाटक से। इसके बाद कराईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य ये तमिलनाडु से, और लॉन्गवुड सोलह रिजर्व ये भी तमिलनाडु से, तो दो है तमिलनाडु से। ध्यान रखना, ये पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। वैसे 2023 में राम उसमें यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी दो ऐड हुए हैं, दो हेरिटेज साइट भारत से ऐड हुए हैं। कौन कौन है आप बताओगे? शांति के निकेतन पश्चिम बंगाल में, और दूसरा होयसला मंदिर कर्नाटक का, ठीक है। आगे कमेंट करके मुझे बताओ कितने यूनेस्को विरासत स्थल है भारत में आज के टाइम पर। हाल ही में सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग के चार प्रमुख सदस्यों की नियुक्ति की है, इनकी अध्यक्षता किसने की है? सोलहवें वित्त आयोग के चार प्रमुख सदस्यों की जो नियुक्ति हुई है, तो वित्त आयोग जो सोलहवां गठन किया गया, अभी रिसेंटली गठन किया गया था ना, बताया था मैंने, तो इसके अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष बनाए गए हैं कौन? अरविंद पनगढ़िया। अरविंद पनगढ़िया अगर आपको याद हो तो ये फर्स्ट उपाध्यक्ष ऑफ फर्स्ट उपाध्यक्ष ऑफ नीति आयोग थे। नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष थे ना ये अरविंद पनगढ़िया साहब, तो इनको अभी सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। हालांकि अभी पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है, पंद्रहवां वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह है। सोलहवें वित्त आयोग का गठन कर दिया गया है, इसका कार्यकाल 2026 से लेकर 2031 तक होगा, ठीक है। डिटेल में सारा कंटेंट बताया जा रहा है, इसके बाहर से कहीं नहीं पूछा जाएगा। और मैं हमेशा कहता हूँ वन लाइनर के चक्कर में ना रहो, डिटेल जो पढ़ाया जाए, डिटेल्स जो बीच में बताई जाती है उनको बड़े ध्यान से सुना करो। बहुत सारे लोग होते हैं ना, केवल सोचते हैं बस हम पीडीएफ पढ़ लेंगे तो उसके बाद हम तीर मार देंगे, कुछ नहीं कर पाओगे। जब तक डिटेल्स नहीं पढ़ोगे, उसके बीच की डिटेल्स नहीं मालूम रहेगी, तब तक कुछ नहीं होने वाला है। ये चार सदस्य जो नियुक्त किए गए हैं, इनकी अध्यक्षता कर रहे हैं अरविंद पनगढ़िया, और चार सदस्य बीच के होंगे, अजय नारायण झा, अन्नी जॉर्ज मैथ्यू और डॉक्टर निरंजन राजाध्यक्ष सौम्या कांति घोष। ये चार सदस्य होंगे, अरविंद पनगढ़िया अध्यक्ष होंगे और सेक्रेटरी नियुक्त किए जाएंगे श्री ऋत्विक रंजनम पांडे, ठीक है ना। नियुक्ति कौन करता है वित्त आयोग के सदस्यों की या अध्यक्ष की? तो राष्ट्रपति करता है। किस अनुच्छेद के, के तहत किया जाता है? बहुत बार पूछा गया, मतलब इसको हद ही कर दिया गया है, इतनी बार ये पूछा जा चुका है अभी तक। अनुच्छेद 280 के एक के तहत वित्त आयोग का गठन किया जाता है, ध्यान रहे, पूछा जाएगा ये, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा दिवस 2 फरवरी को मनाया जाता है? तो अगेन 2 फरवरी को मनाया जाता है वर्ल्ड वेटलैंड डे, विश्व आर्द्र भूमि दिवस। और इसी अवसर पर देखो पांच अपने रामसर साइट ऐड हुए हैं, और कारण मैंने आपको बताया ही, वही वही वाला कारण वेटलैंड्स वाला कि इस कन्वेंशन हुआ था, वेटलैंड कन्वेंशन, ठीक है ना। तो ये मनाया जाना शुरू हुआ उन्नीस से, और यहाँ पर डेट नहीं लिखी गई, लिखना था, चलिए कोई बात नहीं। ये रहा, ये रहा 2 फरवरी 1971 को हुआ था कैस्पियन सागर के तट पर ईरानी शहर रामसर में वेटलैंड कन्वेंशन। हो ही नहीं सकता कि मैं डिटेल आपको पूरा पूरा कंटेंट ना दूं, है ना। हर एक कंटेंट रहता है, क्योंकि इसी के बाद हमें यही कंटेंट अपने बुक में डालनी होती है, और बुक जो होता है उसमें तो आपको मतलब क्वालिटी देना ही रहता है, ब्रह्मास्त्र आती है लास्ट में। तो साल भर का कंटेंट आपके लिए तैयार किया जाता है, साल भर तैयार होने के बाद लास्ट में जाके दिसंबर में आपके लिए बुक निकाली जाती है, ब्रह्मास्त्र Current Affairs. और फिर मैं दावे के साथ कहता हूँ कि 100% भैया इसको पढ़ लो, यहीं से आएगा क्वेश्चन। चलिए ये है theme wetlands and human welfare. आगे अंतरिम बजट 2024-25 में भारतीय रेलवे के लिए कितने नए कॉरिडोर बनाने की घोषणा हुई है? तो भारतीय रेलवे के लिए 3 नए कॉरिडोर की भी घोषणा की गई है। चलिए, अच्छा कुछ बफरिंग वगैरह वाला सिस्टम तो नहीं आ रहा है? बफरिंग वाला कोई दिक्कत तो नहीं आ रहा है ना? इसका आंसर करो, तब तक मैं एक बार चेक कर लेता हूँ एक बफरिंग वाला इशू। 3000 बिट, चलिए अगर हो रहा होगा तो अब नहीं होगा, है ना। KBPS is lower than recommended rate. We recommend that use streaming 6000। चलिए 3000 बहुत है। अंतरिम बजट में भारतीय रेलवे के लिए कितने नए कॉरिडोर बनाने की घोषणा की गई है? तो देखो बजट में इस बार 3 नए कॉरिडोर बनाने की घोषणा की गई है। ये 3 नए कॉरिडोर रेलवे के लिए होंगे और अलग-अलग काम के लिए होंगे। कौन-कौन से कॉरिडोर हैं तो आप बताओगे, ऊर्जा, खनिज और सीमेंट कॉरिडोर है। इसका काम ये होगा कि जो महत्वपूर्ण संसाधन होता है उनका कुशल परिवहन किया जा सके रेलवे के माध्यम से। दूसरा कॉरिडोर बनेगा पोर्ट कनेक्टिविटी कॉरिडोर। ये भारत के जितने पोर्ट्स हैं उनको कनेक्ट करेगा, बंदरगाह, बंदरगाह को कनेक्ट करेगा, कनेक्ट करेगा। हाई डेंसिटी उच्च या, यातायात घनत्व कॉरिडोर, तो हाई डेंसिटी के लिए ट्रैफिक कॉरिडोर बनाया जाएगा जो भीड़ भाड़ वाले शहर हैं, जैसे मान लो मुंबई हो गया, जैसे मुंबई में चलती है लोकल ट्रेनें चलती है, तो लोकल ट्रेनें की वजह से बहुत राहत मिलती है, है ना। नहीं तो मुंबई जैसे भीड़ भाड़ वाले शहर में <coughs> कैमरा एंगल सही से एडजस्ट नहीं। चलिए अब क्लियर दिख रहा है? ओके, तो विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया? अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड कैंसर डे। तो वर्ल्ड कैंसर डे दोस्तों 4 फरवरी को मनाया जाता है, ये तो सबको पता होगा। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस, 7 नवंबर को याद रखना राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस, राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस, कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है, ठीक है, कैंसर के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए। थीम पूछी जाती है इसकी बहुत, क्लोज द केयर गैप। अगर ऑप्शन में इतना ही है ना तब भी आप याद रखना, ठीक है, इतना भी है तब भी काफी है, अगर मान लो पूरा दे दिया गया है तब भी कोई दिक्कत नहीं है। Close the care gap, everyone deserve access to cancer care, ये है इस बार की थीम। थीम इसकी बहुत पूछी जाती है, थीम बहुत पूछी जाती है कैंसर दिवस की, इसको याद रखना, ठीक है। तो 4 फरवरी सन 2000 से ये शुरू हुआ था मनाया जाना। हाल ही में किसे राज्य का, अच्छा देखो ये कैंसर दिवस हुआ, राष्ट्रीय कैंसर दिवस हुआ, एक होता है इंटरनेशनल चाइल्ड कैंसर, वो 15 फरवरी को होता है। तो 4 फरवरी, 15 फरवरी और 7 नवंबर, तीनों डेट याद रखना। आगे, हाल ही में किस राज्य ने राज्य, किस राज्य के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित ने इस्तीफा दे दिया? तो बनवारी लाल पुरोहित साहब ये पंजाब के, पंजाब के गवर्नर थे, साथ ही साथ चंडीगढ़ के भी थे, तो इन्होंने दोनों ही पद से अपना इस्तीफा सौंप दिया हुआ है, ठीक है, बनवारी लाल पुरोहित। तो ये पंजाब के 29वें राज्यपाल थे, चंडीगढ़ के 16वें प्रशासक के रूप में थे, दोनों पद से इस्तीफा दे दिए हैं। और इससे भी पहले ये तमिलनाडु, असम और मेघालय के राज्यपाल रह चुके हैं, यानी कि कहो मोटा मोटा 5 जगह के राज्यपाल का काम देख चुके हैं। आगे, हाल ही में हरियाणा में सूरज कुंड मेला का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? सूरज कुंड मेला ये हरियाणा में होता है और बहुत ही फेमस होता है, वर्ल्ड फेमस होता है। 37वां इस बार का संस्करण आयोजित किया गया है और राष्ट्रपति जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है इसका, ठीक है ना। सूरज कुंड मेला याद रखना हरियाणा में, है ना। आगे, फरीदाबाद ग्राउंड में हुआ ये। गुजरात इस बार का थीम स्टेट था, ये पूछा जाएगा आपसे। क्या पूछा जाएगा कि थीम स्टेट कौन था, तो आप बताओगे गुजरात था। पिछली बार 8 राज्यों को चुना गया था थीम स्टेट, अब की बार केवल गुजरात को चुना गया है। यूपीआई सुविधा शुरू करने वाला पहला यूपी, यूरोपीय देश कौन बना है? तो पहला यूरोपीय देश बन गया है फ्रांस, यूपीआई सुविधा शुरू करने वाला। ध्यान रहे यूपीआई अपना अडॉप्ट कर रहे हैं 15 से 20 देश अभी के टाइम पर, और लगातार संख्या बढ़ती जा रही है। लेकिन भारत का यूपीआई वहां पर पेमेंट हो सके ये सुविधा अभी फ्रांस ने शुरू की हुई है। मतलब समझ में नहीं आया? देखो अपन लोगों ने बनाया यूपीआई, यूपीआई यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, इसको एक्चुअली में एनपीसीआई के द्वारा बनाया गया है, national payment corporation of India के द्वारा। कब बनाया गया? 2016 में बनाया गया जी भीम यूपीआई। अब कुछ लोग जो हैं वो इसकी टेक्नोलॉजी देख करके बहुत प्रभावित हुए, आए यहाँ पर इमैनुअल मैक्रॉन को भी मोदी जी ले गए, चाय पिलाए, कहें कि यहीं हम चाय बनाते थे, और पिलाए बढ़िया यूपीआई पेमेंट करके, वो इम्प्रेस हुए, बहुत सही है यार, ठीक है। तो ये लोग क्या किए कि कहे कि ये टेक्नोलॉजी भाई हमको भी दे दो, हम अपने देश में लॉन्च करेंगे लेकिन अपने अपने नामों से लॉन्च करेंगे। तो ये लोग टेक्नोलॉजी ले रहे हैं, अपने अपने देशों में अपने अपने नाम से लॉन्च करेंगे, लेकिन अभी बन रही है टेक्नोलॉजी, वो अपने अपने नाम से लॉन्च करेंगे। जैसे कोई कुछ नाम रखेगा, कोई कुछ नाम रखेगा, टेक्नोलॉजी यहाँ की होगी।
लेकिन यहाँ पर ये जो क्वेश्चन बना हुआ है, एक्चुअली मैं इसको डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग कंफ्यूज हैं इसको लेकर के। यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है वो ये है कि आपके पास जो यूपीआई है, आप जो इंडिया में चला रहे हो, आप मगर मान लो किसी दिन जाते हो घूमने एफिल टावर देखने, तो जाओगे एफिल टावर देखने तो वहां पर आपको पेमेंट करने के लिए वहां करेंसी वगैरह चेंज कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना, कि गए वहां पर उसके बाद फिर उनके यहाँ दूसरी करेंसी चलती है तो वो करेंगे। नहीं, आपके पास जो है पैसा आपके अकाउंट में जो है वही पैसे से वहीं पे आपका वही यूपीआई ऐप जो है ना उसी में इंटरनेशनल यूपीआई करके ऑप्शन आएगा, वहीं पर पे करने जाओगे तो वहीं पर कन्वर्ट होकर के ऑटोमेटिक वहीं पेमेंट हो जाएगा। यानी आप अपने यूपीआई से ही वहां पेमेंट कर सकोगे। तो यानी यूपीआई सुविधा वहां पर भी लागू होगी, ये है इसका मतलब। यूपीआई सेवा वो लोग भी जो अडॉप्ट कर रहे हैं वो दूसरा क्वेश्चन है, और वो पंद्रह से ज्यादा देश यूज कर चुके हैं ऑलरेडी, मतलब और भी देश जुड़ रहे हैं उससे। तो यहाँ पर सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। और फ्रांस जो है, फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन जब ये छब्बीस जनवरी पर मुख्य अतिथि के रूप में आए थे तब इनकी, इनकी सेवा सत्कार वगैरह इनका किया गया था। आगे नागेश ट्रॉफी 2023-24 किसने जीती है? देखो नागेश ट्रॉफी बहुत इंपॉर्टेंट ट्रॉफी है ये। ये दोस्तों दृष्टिबाधितों के लिए होता है, दृष्टिबाधितों के लिए होता है, दृष्टिबाधितों के लिए टूर्नामेंट होता है और इसको इस बार जीता है कर्नाटका ने। किसने? कर्नाटक ने जीता है। नितिन गडकरी जी देखिए ये अवार्ड दे रहे हैं, तो प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड दे रहे हैं और थ्री थाउजेंड ओनली इनको प्लेयर ऑफ द मैच, पूरी पूरे मैच का सीरीज का मैन ऑफ द सीरीज जीतने पर केवल तीन हजार रुपए मिल रहे हैं। क्या बात है। और वहां आईपीएल में देख रहे हो पच्चीस पच्चीस करोड़ का एक एक खिलाड़ी खरीद लिए जाते हैं। राष्ट्रीय दृष्टिबाधित टी ट्वेंटी क्रिकेट टूर्नामेंट ये होता है। कर्नाटक ने आंध्र प्रदेश को हरा करके ये ट्रॉफी जीत ली हुई है। ठीक है जी। आगे उत्तराखंड हाईकोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी है? उत्तराखंड हाईकोर्ट की पहली मुख्य महिला मुख्य न्यायाधीश ये बन गई है रितु बाहरी। रितु खंडूरी का नाम आपको याद आ रहा है? ये उत्तराखंड की विधानसभा की, उत्तराखंड विधानसभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। आगे तो अब बाकी डिटेल मैं आपको बता ही चुका हूं। आगे किस विश्वविद्यालय ने हाल ही में मानव डीएनए बैंक और वन्यजीव बैंक डीएनए स्थापित किया? इसको स्थापित किया है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी ने। ये मानव डीएनए बैंक और वन्यजीव डीएनए है इसका बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का। ये क्या करेगा? मनुष्यों का डीएनए स्टोर करेगा, मानव डीएनए बैंक है यहाँ पर, ठीक है, और फिर उन पर रिसर्च वगैरह करेगा। तो डीएनए मतलब डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। हाल ही में किस प्रसिद्ध तमिल अभिनेता ने तमिलगा वेट्टी कजगम नामक अपनी नई पार्टी का गठन किया है? इनकी फिल्में तो आप देखते ही होंगे। तमिल अभिनेता हैं, तमिलगा वेट्टी कजगम नाम से अपनी नई पार्टी बनाएंगे। नाम है इनका विजय, जिन्हें हम लोग थलपति विजय के नाम से भी जानते हैं ना। ये देख रहे हो, पहचान रहे हो? चलो एक भाई साहब बोले थे कैमरा एंगल गड़बड़ है और और उसी चक्कर में सही करने के चक्कर में और गड़बड़वा दिए थे। <coughs> चलिए अगला क्वेश्चन, जितने भी देख, लोग देख रहे हैं वो लाइक कर दें। ये हालांकि लोकसभा चुनाव में नहीं लड़ेंगे, ये 2026 के तमिलनाडु विधानसभा के को टारगेट कर रहे हैं। वैसे नेशनल पार्टीज की बात करें, आज के टाइम भारत में केवल छह राष्ट्रीय पार्टी हैं, मतलब छह पार्टियां ऐसी हैं जिनको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला हुआ है, बाकी सब रीजनल पार्टी हैं, क्षेत्रीय पार्टी हैं, ध्यान रखना। कौन कौन सी हैं? आम आदमी पार्टी, ये भी रिसेंट जुड़ी है, इसका भी नाम याद रखना। बहुजन समाजवादी पार्टी यानी बीएससी, बीएसपी और भारतीय जनता पार्टी यानी BJP, communist party of India Marxist यानी कि सीपीआईएम पार्टी जो केरल में है पिनराई विजयन वाली, इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कि कांग्रेस वाली, और नेशनल पीपल्स पार्टी एनपीपी, ठीक है। तो ये केवल छह पार्टियां हैं जिन्हें राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा है, ये बात ध्यान रखना। सब कब गठित किया गया था, किसने अध्यक्ष मतलब किसने स्थापना की थी, सब डिटेल है, वीडियो को पॉज करके रीड कर लेना। भारत के नए स्वास्थ्य सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो भारत के नए हेल्थ सेक्रेटरी कौन नियुक्त किए गए हैं? चलो कमेंट करके बताओ, थोड़ा सा मैं तब तक पानी पी लेता हूँ। <coughs> पार्टी के अध्यक्ष भी बता दो, लो देखो पार्टी के अध्यक्ष यार, स्थापना दी गई है, अध्यक्ष नहीं दिए गए ना। संस्थापक कौन है ये देख लो अभी। अरविंद केजरीवाल ये पार्टी के अध्यक्ष भी हैं, है ना। बहुजन समाजवादी पार्टी, इनकी मायावती जी हैं भी अध्यक्ष। भारतीय जनता पार्टी जेपी नड्डा अध्यक्ष हैं, अटल बिहारी वाजपेयी स्थापना की थी। सीपीआईएम का मुझे अभी नहीं पता है। कांग्रेस पार्टी के खड़गे जी हैं अध्यक्ष, और ए ओ ह्यूम ने स्थापना की थी अठारह सौ पचासी में, ठीक है। सबका नहीं पता लेकिन मैक्सिमम पता है। स्वास्थ्य सचिव कौन बने हैं कमेंट करके बताइए आप लोग। चलिए क्लियर दिख रहा है ना सबको? सीपीआईएम का पूछा था मॉक में आज, सीपीआईएम का मुझे भी नहीं पता भाई। चलो तो ये कौन नियुक्त किए गए हैं? अपूर्व चंद्रा। भारत के नए स्वास्थ्य सचिव कौन है? अपूर्व चंद्रा है, ठीक है जी। आगे कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने इनको नियुक्त किया हुआ है। हाल ही में भारत का सबसे बड़ा थिएटर फेस्टिवल भारत रंग महोत्सव कहाँ आयोजित हुआ? भारत रंग महोत्सव कहाँ आयोजित हुआ है? लगातार बोलने में क्या होता है ना, गले में खराश आ जाती है।
सबसे बड़ा थिएटर फेस्टिवल है भारत रंग महोत्सव, कहाँ पर हुआ है? तो आप बताओगे गुजरात में। कहाँ पर? गुजरात में हुआ है। और भारत रंग महोत्सव देखो इसका कैसे नाम लिखा गया है, वसुधैव कुटुंबकम वंदे भारंगम, वंदे भारंगम, इसको मैंने आपको बताया भी था डेली करंट अफेयर में, भारत रंग महोत्सव करके है, ठीक है। तो भारत रंग महोत्सव ये आयोजित हुआ भारत के पंद्रह शहरों में, गुजरात के कच्छ जिले से शुरू हुआ है, इक्कीस दिवसीय। अगला, निम्न में से किस भारतीय ने ग्रैमी अवार्ड 2024 में पुरस्कार जीता? अभी ग्रैमी अवार्ड का आयोजन हुआ। ग्रैमी अवार्ड आप जानते हो दुनिया में संगीत के क्षेत्र का सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है, संगीत के क्षेत्र का सबसे बड़ा पुरस्कार माना जाता है। तो इसमें शंकर महादेवन और जाकिर हुसैन ये दोनों ही भारतीय हैं। इन दोनों ने अभी संगीत के क्षेत्र में ये सबसे बड़ा पुरस्कार जीता हुआ है। इन दोनों को किस कैटेगरी में मिला हुआ है अवार्ड? तो आप बताओगे बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम की कैटेगरी में ये अवार्ड पाए हुए हैं, बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम। तो इनका जो फ्यूजन बैंड है शक्ति, उसने जीता हुआ है। बाकी ग्रैमी अवार्ड के बारे में और भी चीजें देख लो। छाछठवां संस्करण था, लॉस एंजल्स में आयोजित किया गया। सॉन्ग ऑफ द ईयर रहा what was I made for, Barbie movie का, बिली इलिस ने गाया हुआ है। Best pop vocal album Midnight रहा, टेलर स्विफ्ट ने गाया है। Best global music album this moment Indian musician Shankar Mahadevan और जाकिर हुसैन के फ्यूजन बैंड शक्ति के द्वारा था ये, और ये बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड पाया हुआ है, ठीक है। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार 2023 में दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर कौन बन जाएगा? तो दुनिया का सबसे बड़ा भीड़ भाड़ वाला शहर कौन है 2023 में? तो आप बताओगे लंदन है। कौन है? लंदन है। ये टॉम टॉम की रिपोर्ट है। टॉम टॉम की रिपोर्ट बहुत ही फेमस होती है। टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स भी जारी करता है। टॉम टॉम की रिपोर्ट में ट्रैफिक इंडेक्स में भारत में सबसे ज्यादा ट्रैफिक वाला शहर शायद मुंबई था। यहाँ पर फिलहाल भीड़ भाड़ वाली शहर की बात की जा रही है तो डबलिन आयरलैंड है, टोरंटो कनाडा थ्री पर है, टॉप पर लंदन है, छठे नंबर पर बेंगलुरु है, सातवें पर पुणे है भारत में, ठीक है। आगे गुरुजी रामसर साइट में फार्मर्स के लिए कोई एडवांटेज है क्या? विवेक कुमार, डायरेक्टली नहीं है, इनडायरेक्टली है, है ना, क्योंकि जब अगर वहां पर संरक्षित किया जाएगा तो फिर किसानों को फायदा होगा ही, क्योंकि अगर जब जमीन जो है कहीं पर अगर नमी युक्त है तो फिर आसपास की भी जमीनें जो है वो काफी अंदर से फायदा उसका पाती हैं। एलोरा अजंता, मतलब कई फायदे हैं इनडायरेक्टली, डायरेक्टली कोई फायदा नहीं मिलता। एलोरा अजंता अंतर्राष्ट्रीय महोत्सव 2024 आयोजित हुआ है, कहाँ पर आयोजित हुआ है? तो आप बताओगे कहाँ पर? देखो एलोरा और अजंता की गुफाएं कहाँ थी? औरंगाबाद में, और औरंगाबाद का नाम बदल करके छत्रपति संभाजी महाराज नगर कर दिया गया, तो इसलिए अब छत्रपति संभाजी महाराज नगर में महाराष्ट्र में किया गया। अब देखो यहाँ पर ऑप्शन में औरंगाबाद नहीं दिया गया है, जो लोग आज तक औरंगाबाद याद करके आते थे वो कंफ्यूज हो जाएंगे क्योंकि नाम भी अभी बदला गया है। तो याद रखना छत्रपति संभाजी नगर, ठीक है।
चार फरवरी को ये आयोजित हुआ, सात वर्षों के बाद 2023 में हुआ था और इस बार फिर लगातार होना शुरू हो गया। छत्रपति संभाजी नगर। पिछले वर्ष औरंगाबाद का नाम बदला गया था, ये रखा गया था, और उस्मानाबाद का नाम बदल करके धाराशिव किया गया था। ये दो नाम बदले गए थे, ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। अमेरिका ने भारत को कितने प्रीडेटर MQ-9B ड्रोन देने को मंजूरी दी है? एक फरवरी को ये मंजूरी दी है। कितने M Q pre nine, M Q nine B predator drone है? तो आप कहोगे इकतीस। भारत और अमेरिका के बीच में ये डील हुई थी, 3.99 बिलियन डॉलर की ये डील थी, काफी बड़ी डील है। फरवरी 2027 से शुरू हो जाएगी डिलीवरी, धीरे धीरे करके ये डिलीवर करेंगे तीन साल में, ठीक है। <coughs> यूपी सरकार ने 2024-25 के लिए कितने रुपए का बजट पेश किया? देखो सारे क्वेश्चन आपको कराए गए रहते, ये क्वेश्चन अभी आर ओ आर ओ एग्जाम में पूछा गया था, है ना। और डेली करंट अफेयर मैंने आपको पूरा विस्तार से समझाया हुआ था इस बजट के बारे में, पूरा विस्तार से। हालांकि R O R O exam में सिर्फ यही पूछा गया था कितने का बजट था, लेकिन मैंने डिटेल में आपको बताया। और यूपीपी एग्जाम जो हो रहा है इसमें भी डेफिनेटली पूछा ही जाएगा। <coughs> चलो आप इसका आंसर करो, सेम एग्जैक्टली ये क्वेश्चन पूछा गया था। आयुष झा का आंसर आ गया है, उषा साहू, काजल राजगीर, मिजुहारा प्रियांश प्रिया। तो कितना था? सात दशमलव तीन छह लाख करोड़ का था, ठीक है ना, ये बजट था। यूपी गवर्नमेंट ने इसे लॉन्च किया हुआ है और इसमें कहा गया राजस्व खाते के लिए पांच दशमलव तीन दो लाख करोड़ और पूंजी खाते के लिए दो दशमलव जीरो तीन लाख करोड़ आवंटित किए गए हैं। नई योजनाओं के लिए चौबीस हजार करोड़ है। इसे पिंक बजट भी कहा जा रहा है क्योंकि इसमें मातृशक्ति और महिलाओं पर ज्यादा फोकस किया गया है। इसके निराश्रित महिला पेंशन 500 से बढ़ाकर के 1000 किया गया है और कृषि क्षेत्र के लिए पाँच दशमलव एक परसेंट की विकास दर का लक्ष्य हासिल किया गया है। वित्त मंत्री कौन है उत्तर प्रदेश के? सुरेश खन्ना है। ध्यान रखना, उत्तर प्रदेश के वित्त मंत्री कौन है? सुरेश खन्ना है, जो आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। आगे, हाल ही में किस अंतरिक्ष यात्री ने अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय तक रहने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है? सबसे ज्यादा अंतरिक्ष में स्पेस में रहने का विश्व रिकॉर्ड किसके नाम आ गया है? तो आप बताओगे ओलेग कोनोनेको के नाम। किसके नाम? ओलेग कोनोनेको के नाम आ गया है। ये है रसिया के, और इन्होंने अपने ही देशवासी का रिकॉर्ड तोड़ा है, ठीक है ना, रसिया के हैं और रसिया का ही रिकॉर्ड तोड़े हुए हैं। इससे पहले गन्नेडी पडलका जो थे वो भी रसिया के थे, वो 878 दिन तक रहे थे, लेकिन ये जो है ये भाई साहब 1110 दिन पूरा कर लेंगे सितंबर तक, ठीक है। अभी इनको पीछे कर दिए हैं, अब आगे आने वाले टाइम, टाइम तक सितंबर तक इनको रहना है, तब ये 1110 तक दिन तक पूरा कर लेंगे। अंतरिक्ष में जाने वाले पहले व्यक्ति यूरी गागरिन थे और ये भी रसिया के थे। हालांकि तब रसिया यूएसएसआर के नाम से जाना जाता था और 1961 में स्थापना, अ, मतलब 1961 में गए थे।
किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री वयोश्री योजना शुरू की? मुख्यमंत्री वयोश्री योजना इंपॉर्टेंट योजना है, इंपॉर्टेंट योजना है, हाँ बिल्कुल यूज किया जाएगा। तो और ये महाराष्ट्र की योजना है, ठीक है ना, महाराष्ट्र की योजना है मुख्यमंत्री वयोश्री योजना। पंद्रह लाख वरिष्ठ नागरिकों को लाभ पहुंचाया जाएगा, शारीरिक या मानसिक रूप से जो पीड़ित, विकलांगता से पीड़ित हैं ऐसे व्यक्तियों को। चार सौ अस्सी करोड़ का बजट इसके तहत रखा गया है। अपनी किताब भी अभी अवेलेबल है अमेजन पर, आप जाकर के इसे ले सकते हो, ठीक है। कुछ प्राइस कम भी हुआ है शायद, आप जाकर के इसको देख सकते हो। और साथ ही साथ में फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार की रेटिंग चल ही रही है। अभी आपके आने वाले जो रेलवे एग्जाम्स है, रेलवे एग्जाम की आदत है, रेलवे की डेढ़ साल पुराना करंट अफेयर पूछता ही है, तो आप जो है अभी से अगर लेकर के पढ़ना शुरू कर दोगे तो आने वाले दो तीन महीनों में आप अच्छे से ये साल का कंप्लीट किए रहोगे, फिर छह महीने की जो आएगी आगे तो वो आप पढ़ लोगे, तो इससे आपका डेढ़ साल का करंट अफेयर पड़ जाएगा। रेलवे का एग्जाम अगर देने जा रहे हो तो डेढ़ साल से नीचे का करंट अफेयर पढ़ना मत। अगर इससे अगर नीचे का पढ़ करके आए और उसके बाद हमसे कहे कि नहीं पूछा गया सर, ठीक है, हम जो पढ़ के आए नहीं समझ में आया, तो फिर, फिर मैं आपको मतलब क्या बताऊं, <laughs> ठीक है, तो मेरी गलती नहीं है। डेढ़ साल पढ़ करके जाना रेलवे में, एसएससी वगैरह में छह महीना पढ़ के जाओ, साल भर पढ़ के जाओ, मैं बोल दूंगा ठीक है चलो चलेगा, लेकिन रेलवे के लिए डेढ़ साल कम से कम। फरवरी 2024 में यमन के नए प्रधानमंत्री कौन बनाए गए? यमन के नए प्रधानमंत्री दोस्तों कौन बन गए हैं? अहमद अवद बिन मुबारक। कौन? अहमद अवद बिन मुबारक, ये बन गए हैं यमन के नए प्रधानमंत्री। और माइन अब्दुल मलिक सईद को राष्ट्रपति नेतृत्व परिषद के अध्यक्ष के रूप में इनको नियुक्त किया गया इनके द्वारा। यमन की राजधानी होती है साना, राष्ट्रपति रसद अल अमीनी और मुद्रा होती है यमीनी रियाल। यमन कहाँ है आप देखते रहे हो ना, यमन ओमान, ठीक है, सऊदी अरब के नीचे। डीईपीडब्ल्यूडी द्वारा दिव्य कला मेला कहाँ आयोजित हुआ? तो अभी वीकली करंट अफेयर मैंने रिवीजन में कराया था आपको, अगरतला में। अगरतला में दिव्य कला मेला हुआ, ये दिव्यांगों के लिए होता है। और दिव्य कला मेला ग्यारह फरवरी को, ये छह फरवरी से ग्यारह फरवरी तक आयोजित किया गया अगरतला में, ठीक है। चौदहवां इस बार का इसका संस्करण था। केंद्रीय विज्ञान मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने राष्ट्रीय विज्ञान दिवस की थीम क्या रखी? देखो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है, लेकिन थीम वगैरह इसकी पहले ही घोषित कर दी जाती है। थीम क्या है बताओ जल्दी से। डेली करंट अफेयर वाले जो भी फॉलो करते हैं थीम जरूर। फिर सर गोली मार देंगे, नहीं गोली काहे मारेंगे, पहले बंदूक ही नहीं है हमारे पास, गोली कहाँ से मार देंगे। 28 फरवरी को विज्ञान दिवस मनाया जाता है और इस बार की थीम क्या रखी गई है? विकसित भारत, विकसित भारत के लिए स्वदेशी तकनीक, विकसित भारत का संकल्प, विकसित भारत नया भारत एट फोर्टी ट्वेंटी फोर्टी सेवन, विकसित भारत विज्ञान और प्रौद्योगिकी, विकसित भारत के लिए स्वदेशी तकनीक। ए जो है ऑप्शन आपका करेक्ट होगा, इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी फॉर विकसित भारत, ये है इस बार की थीम। ये इनॉग्रेट किया है जो अपने साइंस मंत्रालय के मंत्री हैं उन्होंने, ठीक है ना, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी ने। 28 फरवरी को मनाया जाएगा। रमन इफेक्ट की खोज हुई थी इस दिन 1928 में, इसलिए ये दिवस चुना गया है। 1930 में सीवी रमन जी को नोबेल मिला था, फिजिक्स के क्षेत्र में मिला था रमन इफेक्ट के लिए। आगे विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया गया? बहुत ही भव्य आयोजन हुआ। ये आयोजन हुआ दुबई में, दुबई यूएई में हुआ, यूएई के दुबई में हुआ। और यहाँ पर मैं कुछ पॉइंट लिख रहा हूँ यूएई से रिलेटेड जो चर्चे में रहा है अभी, उसको आप ध्यान रखो। कोशिश करो आप भी एक बॉक्स बना लो साइड में और उसमें लिख डालो सब। देखो <coughs> एक तो पीएम ये विश्व सरकार सम्मेलन यही लिख दो, यहीं से शुरुआत करते हैं। सरकार शिखर सम्मेलन ये आयोजन हुआ और इसी अवसर पर दुबई में क्या हुआ, दुबई में कहा इन्होंने कि हम लोग दुनिया की पहली दुनिया की पहली फर्स्ट एयर टैक्सी सुविधा शुरू करेंगे, एयर टैक्सी सुविधा शुरू करेंगे। मोदी जी गए हुए थे यहाँ पर। भारत कतर, भारत कतर और तुर्की, इनको गेस्ट कंट्री चुना गया, गेस्ट कंट्री के रूप में इनवाइट किया गया था। भारत को यहाँ पर पुरस्कार भी मिला, गवर्नमेंट पुरस्कार। भारत जो है ये पुरस्कृत किया गया आई रास्ते पहल के लिए, याद होगा। <coughs> आई रास्ते पहल के लिए भारत को अवार्ड मिला, अवार्ड मिला। भारत और यूएई के बीच में दस समझौते भी हुए। भारत और यूएई के बीच में कितने समझौते पर हस्ताक्षर हुए? दस समझौते हुए। अब आते हैं पीएम मोदी पर। पीएम मोदी ने अबू धाबी में बीएपीएस हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया। अबू धाबी में बीएपीएस हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया। दस समझौतों में यूपीआई समझौता, इनको भी मतलब यूपीआई चिपका दिए मोदी जी। तो अबू धाबी जो है बीएपीएस हिंदू मंदिर, यहाँ पर उद्घाटन हुआ। बीएपीएस हिंदू मंदिर पर मैंने आपको बताया क्वेश्चन, ये भी नागर शैली में बनाया गया है और यहाँ से भी राजस्थान के बलुआ पत्थर लाए गए हैं, यूज किए गए हैं। और क्या बच रहा है? <coughs> हाँ, अहलान मोदी कार्यक्रम, अहलान मोदी कार्यक्रम हुआ जिसमें मोदी जी ने सभी को संबोधित किया जो वहां पर भारतीय रह रहे हैं वहां पे। इतना आप यूएई से याद रखना जो अभी रिसेंटली इस समिट के दौरान ये चर्चे में आए क्वेश्चन है, कहीं से भी बन सकता है, कोई सा भी क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। आगे चलो, तो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में इनका दूसरा निमंत्रण है पीएम मोदी जी का, 2018 में इससे पहले हुआ था। बाकी चीजें मैं आपको बता ही चुका हूं। आगे बढ़ते हैं, 12 से 14 फरवरी तक हुआ। किसने artificial intelligence and national security नामक पुस्तक लॉन्च की? एआई एंड नेशनल सिक्योरिटी ये लॉन्च किया है जो अपने वर्तमान में सीडीएस हैं, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं। कौन है? जनरल अनिल चौहान। इन्होंने ये पुस्तक लॉन्च करी हुई है, artificial intelligence and national security. इसके बारे में कुछ बताने की जरूरत है नहीं। कलाम एंड कवच फेस्टिवल में इन्होंने ये लॉन्च की हुई है। ये दूसरे नंबर के सीडीएस हैं, सेकंड नंबर के सीडीएस हैं। पहले सीडीएस भारत के चीफ ऑफ पहले डिफेंस स्टाफ कौन थे? बिपिन रावत जी, जिनका निधन हो चुका है। आगे नायाब बाकुले को किस देश का दोबारा राष्ट्रपति चुना गया है? नायाब बाकुले बुकले ये किस देश के दोबारा राष्ट्रपति बने हैं? तो आप बताओगे किस देश के बने हैं? अल सल्वाडोर के। कहाँ के? अल सल्वाडोर के। देखो अब अल सल्वाडोर जो है ये भी पूछा जा गया, ये पूछा गया, चर्चे में आ गया, तो अब यहाँ की मुद्रा पूछ ली जाएगी या यहाँ की राजधानी पूछ ली जाएगी, तो ये सब याद रखना। राजधानी इसकी सैन सल्वाडोर होती है, मुद्रा यूएस डॉलर है, ठीक है। कहाँ पर है? तो आप देखोगे ये जो मध्य अमेरिका है, मध्य अमेरिकी महाद्वीप कह सकते हैं इसे, एक उत्तरी अमेरिका है, दक्षिणी अमेरिका है, तो इसमें बीच में कुछ मध्य अमेरिकी देश भी हैं जैसे क्यूबा, पोर्टोरिको, ये सभी। तो यहीं पर एक है छोटा सा देश है अल सल्वाडोर, ठीक है, ग्वाटेमाला के नीचे। कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री कौन नियुक्त किए गए हैं? कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं दोस्तों आ, कौन? ओल्जास बख्तिनेव। ओल्जास बख्तिनेव ये हैं कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर, ठीक है। अली खान इस्माइलो अल्जास के प्रधानमंत्री थे इससे पहले और अब यहाँ गए। कजाकिस्तान की राजधानी अस्ताना होती है, इसकी राजधानी आपसे पूछी गई है कई बार, पूछ भी जा सकती है आगे भी। कजाक, कजाकिस्तानी तेंगे यहाँ की करेंसी, राष्ट्रपति कासिम जोमार्ट टोकायेव। किस राज्य में महात्मा गांधी को समर्पित देश का पहला तांबे से बना बापू टावर बनाया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तांबे से बना बापू टावर कहां पर बनाया गया? तो आप बताओगे बिहार की राजधानी पटना में। यहाँ पर स्थापित किया गया, कुछ इस प्रकार से है, महात्मा गांधी जी को समर्पित है, उनकी पुण्यतिथि के अवसर पर यह लॉन्च किया गया। पटना के गर्दनी बाग में 120 फीट की ऊंचाई है, छह मंजिला ये बनाया गया है, 45 करोड़ की लागत आई है। आरबीआई ने लगातार कौन सी बार रेपो रेट को 6.5 पर अपरिवर्तित रखने का फैसला लिया है? आरबीआई ने ऐसा किया है छठवीं बार। Repo rate unchanged. Repo rate क्या है इसको समझ लो। <clears throat> RBI को तो आप जानते होंगे कि इसे भारत का केंद्रीय बैंक या बैंकों का बैंक कहते हैं। क्या कहते हैं? बैंकों का बैंक कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि जो बैंकें हैं उनसे वो इनसे बैंकिंग करती हैं। बैंकिंग का मतलब क्या होता है? सिंपली बैंकिंग करने का मतलब या तो हम पैसे जमा करें या तो पैसे हम उधार लें, तो ये हुआ बैंकिंग करना। यही बैंकिंग हम लोग जो बैंकों से करते हैं, हम लोग जो कस्टमर होते हैं ये बैंकिंग करते हैं इनसे। जो भी बैंक आप सुनते हो, चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी, ये बैंकें ऐसे ही सेम चीज आरबीआई से करती हैं। यानी ये आरबीआई के पास पैसा जमा करेंगे या आरबीआई से पैसे उधार लेंगे। अच्छा, जब हम लोग पैसा जमा करते हैं तब हम लोग को इंटरेस्ट मिलता है, लेकिन जब हम लोग पैसे उधार लेते हैं तब हम लोग को इंटरेस्ट देना पड़ता है। ऐसे ये लोग भी होता है, ये लोग जब पैसे उधार लेते हैं, ये लोग जब पैसे आरबीआई से उधार लेते हैं थोड़े समय के लिए, तो इनको इंटरेस्ट देना पड़ता है। तो इनको जो इंटरेस्ट देना पड़ता है उसे कहते हैं रेपो रेट, ठीक है। जो बैंक के रेपो रेट जो पैसा देंगी इंटरेस्ट उसे कहेंगे रेपो रेट। और जब आरबीआई से, आरबीआई के पास ये पैसा जमा करेंगे, तो जब जमा करेंगे तो कुछ इंटरेस्ट पाएंगी, तो जब जमा करेंगी तब जो इंटरेस्ट मिलता है तो उसे कहते हैं रिवर्स रेपो रेट या आरआरआर, ठीक है ना।
रिवर्स रेपो, ये राजा मौली वाली आरआरआर नहीं, रिवर्स रेपो रेट वाला आरआरआर, ठीक है। आगे तो ये अनचेंज रहेगा। और इस ये सब चीजें, ये सभी बातचीत कहाँ होती है, ऐसे नहीं आके पब्लिक में हमारी तरह बोल देते हैं, इसको जा करके एमपीसी की बैठक होती है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की, और उस मॉनेटरी पॉलिसी की कमेटी की बैठक में ये सब डिसाइड की जाती है, गुप्त चीजें, ये बातें सबको बताई नहीं जाती है ना, कुछ चीजें। देखो तो अब इसमें छह सदस्य होते हैं, ये भी आपसे पूछा जाएगा कितने सदस्य होते हैं भाई मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में, तो आप कहोगे छह, तीन होते हैं आरबीआई के और तीन होते हैं भारत सरकार के, तीन आरबीआई तीन आर उसके। अध्यक्षता कौन करता है, तो अध्यक्षता हमेशा गवर्नर करेगा। ये क्वेश्चन बना हुआ है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की अध्यक्षता कौन करता है, तो आरबीआई का गवर्नर करता है, ठीक है जी। आगे मौद्रिक नीति कमेटी, ये हो गया, बाकी चीजें मैं आपको बता चुका हूँ। Wild life photographer of the year people's choice award 2023 किसने जीता हुआ है, तो wild life photographer of the year people's choice award इसको जीत लिया है किसने, इसको नीमा सरीखानी ने जीता हुआ है। किसने, नीमा सरीखानी ने जीता है। इन्होंने ये फोटो खींची थी, बहुत ही प्यारी सी फोटो है, एक भालू जो है ये बर्फ के एक टीले पर सो रहा है बढ़िया इत्मीनान से। तो इस फोटो के लिए ये wild life photographer of the year people's choice award मिला है, इस फोटो को ये अवार्ड मिला है, ठीक है ना। और ये ये अवार्ड जो है किसने, ये मतलब फोटो किसने खींची है, नीमा सरीखानी ने खींची है। दालें, पौष्टिक मिट्टी और लोग थीम के साथ विश्व दलहन दिवस कब मनाया गया, तो ये मनाया गया 10 फरवरी को। कब, 10 फरवरी को मनाया गया, वर्ल्ड पल्सेस डे, और इसकी थीम यही थी, दालें, पौष्टिक मिट्टी और लोग, पल्सेस न्यूरिसाइजिंग क्या न्यूरिशिंग सॉइल्स एंड पीपल। अंतर्राष्ट्रीय दलहन दिवस 2016 से शुरू हुआ था। भारत सरकार ने किसे भारत रत्न पुरस्कार देने की घोषणा की है, तो देखो इस बार पांच को दिया जाएगा भारत रत्न, पांच को दिया जाएगा। तीन के नाम तो यहाँ पर है, तीन का नाम बाद में अनाउंस किया गया था, पीवी नरसिम्हा राव, चौधरी चरण सिंह और एम एस स्वामीनाथन, ठीक है। और दो नाम इससे पहले आ चुके थे, कर्पूरी ठाकुर, कर्पूरी ठाकुर और दूसरे एल के आडवाणी, आडवाणी, लाल कृष्ण आडवाणी जी। तो ये पांच को दिए जाएंगे इस बार, ठीक है ना, तीसरा, चौथे और ये पांचवें, तो पांच को दिए जाएंगे इस बार भारत रत्न, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान। तीन का अनाउंसमेंट बाद में किया गया, कर्पूरी ठाकुर और लालकृष्ण आडवाणी जी का दोनों का नाम पहले ही अनाउंस हो गया था। चौधरी चरण सिंह जी पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, नरसिम्हा राव जी भी पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, ठीक है, हाँ इन दोनों को पहले मिल चुका है। और एम एस स्वामीनाथन ये ग्रीन रिवोल्यूशन के जनक ही हैं, इनको भी पहले मिल चुका है। किसको मिलेगा क्या भारत रत्न, इसका पूरा डिटेल, इनके सबके बारे में, इनकी सबकी बायोग्राफीज वगैरह सब मैंने एक वीडियो बना करके आपको दी हुई है, आप जरूर देखिएगा।
एम एस स्वामीनाथन हरित क्रांति के जनक थे, बाकी सब आप जानते ही हो। आगे बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी के अनुसार भारत कब तक दुनिया का सबसे बड़ा तेल मांग वृद्धि चालक बन जाएगा? तो ये बन जाएगा भारत कब तक? 2030 तक। भारत दुनिया का सबसे बड़ा डिमांडिंग, ऑयल डिमांडिंग कंट्री बनने वाला है 2030 तक। India to be largest source of global oil demand growth by 2030। ये रिपोर्ट बताई है आईईए ने, यानी कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने। अभी इंडिया एनर्जी वीक आयोजित हुआ था, उसमें इन्होंने बताया घरेलू तेल उत्पादन 22% घटने वाला है। आईईए के बारे में बात करें तो 1974 में स्थापना हुई थी और पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है। इसके अध्यक्ष कौन है? फातिह बिरोल। एम्स ने कैंसर का शीघ्र पता लगाने के लिए किस एआई प्लेटफॉर्म का अनावरण किया है? तो आप बताओगे I oncology dot A I, I oncology dot A I. AIIMS बोले तो all India institute of medical science, ये भारत में जो सबसे बड़ा वाला टॉप लेवल वाला होता है ना मेडिकल का इंस्टीट्यूट, वो वाला होता है, ठीक है। नीट वाली परीक्षा जो दे करके जो बच्चे जो सपना देखते हैं कि किस हॉस्पिटल में जाएं प्रैक्टिस करने, तो वो यही वाला हॉस्पिटल होता है एम्स। भारत में कितने एम्स हैं? भारत में देखो बहुत बढ़िया समानता की गई है। इंटर के बाद जेईई अगर पढ़ोगे तब आईआईटी में जाओगे और नीट पढ़ोगे तो एम्स में जाओगे। आईआईटी की संख्या है 23 और एम्स की भी संख्या है 23, मतलब बराबर, ठीक है ना। इंटर के बाद आपको क्या करना था ये आपको अब अपने भाइयों को बताना है, बहनों को बताना है जो छोटे हैं, ठीक है। आप तो आ गए होगे यहाँ पर, है ना। असली लड़ाई तो इधर होती है। ये सब भी करने के बाद ऐसा नहीं कि जिंदगी बहुत अच्छी बन गई, नहीं। आईआईटी करने के बाद या नीट करने के बाद भी बहुत सारी आती हैं चैलेंजेस। <coughs> चलिए, तो यहाँ कैंसर का पता लगाने के लिए ये आई ऑन्को डॉट ए आई अनावरण किया गया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को किस देश के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया? तो अभी हाल फिलहाल में इनको फिजी और पापुआ न्यू गिनी के सर्वोच्च सम्मान से सम्मानित किया गया है। हालांकि ये अनाउंसमेंट ये पहले ही हो चुका था पिछली साल, जब जी सेवन का समिट हो रहा था जापान में, जापान के हिरोशिमा में, उसी टाइम अनाउंस हुआ था, लेकिन अभी दिया गया है इनको, ठीक है ना। अगला फिजी और पापुआ न्यू गिनी का 10 फरवरी 2024 को कहां पर विश्व पुस्तक मेला का आयोजन किया गया? तो ये विश्व पुस्तक मेला नई दिल्ली में आयोजित किया गया है 10 फरवरी को। और आप लोग की कृपा की वजह से, आप लोग के इतने आ, मतलब क्या कहें कि हमको यहाँ तक लाने की वजह से हमको भी इनविटेशन मिला हुआ था, हालांकि हम जा नहीं पाए, लेकिन आयोजन था विश्व पुस्तक मेला में इनविटेशन मिलना भी अपने आप में, हम तो बहुत खुश हैं भैया इसी में। <laughs> फिलहाल theme multilingual India a living tradition, ये थीम थी इस बार की। सऊदी अरब जो है सम्मानित अतिथि थे।
टाटा ट्रस्ट ने कहां पर भारत के पहले छोटे पशु अस्पताल का उद्घाटन करने की घोषणा की? तो ये टाटा ट्रस्ट जो है इन्होंने कहा है कि मुंबई में हम छोटे पशुओं के लिए हॉस्पिटल खोलेंगे। छोटे पशु जैसे चूहा, बिल्ली, कुत्ते, इन सब के लिए एक हॉस्पिटल खोलेंगे, ठीक है ना। ये होगा, खुलेगा और ये पहली बार महालक्ष्मी टेम्पल के पास में ये खुलेगा हॉस्पिटल। तो टाटा ट्रस्ट ने एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए खर्च करने की बात की है दो दशमलव दो एकड़ में, बहुत बड़ी बात है। आगे, किस राज्य ने राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण डिवाइस नीतीश लॉन्च किया? अपने मुख्यमंत्री के नाम पर ही लॉन्च कर दिए हैं। गुजरात सॉरी बिहार के जो सीएम हैं नीतीश कुमार, उनकी गवर्नमेंट ने इसे लॉन्च किया है, राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। राज्य में अगर कोई आपदा आती है तो उसको मैनेज करने के लिए नीतीश नाम का डिवाइस जो है ये हर किसानों, हर व्यक्तियों की मदद करेगा। नीतीश का फुल फॉर्म भी होता है novel initiative technological intervention, novel initiative technological intervention for safety and human lives. ठीक है, आगे गृह मंत्री अमित शाह ने हाल ही में लोकसभा चुनाव से पहले सीएए लागू करने की घोषणा की है। यह संशोधन विधेयक अधिनियम कब बना था? हालांकि ये सारी क्वेश्चन मैं अभी आपको हालांकि ये सारे क्वेश्चन मैं अभी आपको वीकली Current Affairs में रिवीजन करा चुका हूं, फिर से बोल दे रहा हूं। तो ये जो सीएए था यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, ये 2019 में, दिसंबर 2019 में ये पास हुआ था, मतलब अधिनियम बन गया था लेकिन लागू नहीं हुआ था। लागू करने को ये कह रहे हैं कि लोकसभा चुनाव से पहले लागू कर देंगे। दिसंबर 2019 में कब कब आया था तो आप बताओगे, सबसे पहले ये 9 दिसंबर को लोकसभा में लाया गया था, फिर 10 दिसंबर को वहां से पास हो गया, 11 दिसंबर को राज्यसभा में गया और वहां भी पास हो गया, फिर राष्ट्रपति का अनुमोदन मिला 12 दिसंबर को और उसके बाद ये विधेयक जो है वो अधिनियम बन गया, यानी बिल जो है वो एक्ट बन गया, लेकिन लागू नहीं हुआ था। तो ये नागरिकता संशोधन विधेयक यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट था 2019 वाला। ठीक है, आगे इस पर मैंने आपको वीडियो दी हुई है, अगर आपको क्लियर समझना है क्या कुछ दिक्कतें हैं, क्या कुछ संशोधन हो जाएगा इसके बाद, मोटा मोटा आप इतना जानो कि जो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आए हुए जो नॉन मुस्लिम्स हैं, नॉन मुस्लिम मतलब कि मुस्लिम को छोड़ करके बाकी जो जातियों के, अगर वो वहां से आए हुए हैं प्रताड़ित होकर के, तो उनको इंडिया में नागरिकता दी जाएगी। यही है मोटा मोटा। अब विरोध क्यों हो रहा है ये सब अगर डिटेल में जानना है तो आप उस जा करके वो वीडियो देख लेना जो मैंने आपको बना करके दी थी। आगे, भारत सरकार ने एडीबी के साथ ब्रह्मपुत्र नदी प्रबंधन के लिए कितने डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? बताइए भारत सरकार ने कितने पर समझौता किए हैं? 200 बिलियन, 200 मिलियन डॉलर के।
ब्रह्मपुत्र नदी के कायाकल्प के लिए ये एडीबी मदद कर रहा है, लोन दे रहा है। और मैंने जैसे कि अभी आपको बजट में बताया था ना, लोन ऐसे जो मिलते हैं उनका इंटरेस्ट भी चुकाना पड़ता है। तो वो फिलहाल यहाँ ब्रह्मपुत्र रिवर की बात करें तो ब्रह्मपुत्र नदी है वही नदी है ना जो भारत में सबसे चौड़ी हो जाती है। असम में जब पहुंचती है तो असम में इसकी चौड़ाई सर्वाधिक आठ किलोमीटर तक पहुंच जाती है और इसी वजह से यहाँ पर एक नदी द्वीप बनता है, माजुली, मतलब कई द्वीप बनते हैं, उसमें एक माजुली नदी द्वीप है, वो दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ये भी याद रखना, ठीक है। इसका उद्गम जो है ये चेमांगडुंग ग्लेशियर है। किस संस्था को विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी डब्ल्यू एच ओ ने नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया? तो ये नीमहंस को सम्मानित किया गया है नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2024 से। नीमहंस एक संस्था है जिसका फुल फॉर्म होता है national institute of mental health and neuro science, ठीक है, राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान। तो नीमहंस की स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी, हालांकि इससे स्थापना बहुत पहले से होती आ रही है, लेकिन नीमहंस के रूप में इसका नामकरण करके रिब्रांड किया गया उन्नीस सौ चौहत्तर में। बेंगलुरु में ये स्थित है और निदेशक इसकी प्रतिमा मूर्ति है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने लिम्फेटिक फाइलेरियासिस उन्मूलन के लिए राष्ट्रव्यापी एमडीए अभियान शुरू किया है। भारत ने कब तक इसके उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है? बस भाई पैंसठ क्वेश्चन टोटल है, पंद्रह क्वेश्चन और बचे हैं और ये पंद्रह क्वेश्चन के बाद करना है क्या, एंजॉय, छुट्टी, है ना। तो लिम्फेटिक फाइलेरियासिस उन्मूलन के लिए अपन लोगों ने लक्ष्य कब तक रखा है? दो हज़ार सत्ताईस तक कि ये जो है इसका उन्मूलन कर देंगे। तो तीन साल पहले, दो हज़ार तीन साल पहले मतलब दो हज़ार तीस से तीन साल पहले, दो हज़ार तीस में एक्चुअली में दुनिया भर का लक्ष्य है। दुनिया भर का लक्ष्य मतलब कि दुनिया ने मिल करके लक्ष्य रखा है ग्लोबली उन्मूलन का। तो ग्लोबली उन्मूलन से तीन साल पहले हम लोग अपने भारत में उन्मूलन कर लेंगे, है ना, किसका? लिम्फेटिक फाइलेरियासिस का। <coughs> आपको अगर याद हो 2025 तक हम लोग टीबी मुक्त का, टीबी मुक्त भारत का अभियान चला रहे हैं, निक्षय मित्र, है ना, निक्षय मित्र पूछा जाएगा। तो 2025 तक हम लोग होपफुली टीबी से मुक्त हो जाएंगे। दो हज़ार सैंतालीस तक अपन लोगों ने क्या लक्ष्य रखा है? सिकिल सेल एनीमिया मुक्त हो जाएंगे। कैसे? सिकिल सेल एनीमिया से मुक्त हो जाएंगे। आगे पंद्रह क्वेश्चन के बाद आप इस वीडियो से मुक्त हो जाएंगे। बारह फरवरी 2024 को किस देश में भारत की प्रमुख तत्काल भुगतान प्रणाली यूपीआई और रुपे कार्ड शुभारंभ किया गया? तो देखो फ्रांस में किया गया था पहले दो फरवरी को, उसके बाद बारह फरवरी दस दिन बाद भारत ने <clears throat> Bharat के पीएम मोदी जी ने श्रीलंका और मॉरिशस में भी इसका इनॉग्रेशन कर दिया, यानी वहां पर भी अब यूपीआई चलेगा, तो भारतीय पर्यटक जो जाएंगे वो यूपीआई से सेम पेमेंट कर पाएंगे। पूरी चीज मैं आपको जो फ्रांस वाले में बताया था वही वाला सिस्टम आप यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दीजिए, ठीक है ना। तो India UPI launches in Mauritius and Sri Lanka, ये दोनों पड़ोसी देश हैं अपने।
बारह फरवरी को ये किया गया। आगे, किस राज्य सरकार ने देश में पहली बार सेमीकंडक्टर नीति लागू किया? देखो गुजरात का ही रहा था कि हम लागू करेंगे, लागू करेंगे, लागू करेंगे, लेकिन यहाँ पर यूपी ने कहा हम लागू कर दिए हैं। तो उत्तर प्रदेश जो है ये बन गया है पहला राज्य जो सेमीकंडक्टर पॉलिसी लागू कर दिया है देश में, ठीक है। अब ये बात इन्होंने विधानसभा में बोली हुई है तो बिल्कुल ऑथेंटिक है, रिकॉर्ड पर है बिल्कुल, और एएनआई पर आप वेबसाइट पर जाकर देख भी सकते हो। आगे, भारत सरकार ने महिलाओं को किस क्षेत्र में सशक्त बनाने के लिए स्वाति पोर्टल लॉन्च किया? तो स्वाति पोर्टल भारत सरकार ने लॉन्च किया है, ये बात ध्यान रखना। और भारत की महिलाओं को साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, मैथमेटिक्स और चिकित्सा जैसे सब्जेक्ट्स में, मेडिकल्स में, इनमें मजबूत करने के लिए, सशक्त बनाने के लिए ये पोर्टल लॉन्च किया गया है। इसका फुल फॉर्म भी होता है स्वाति का, स्वाति मतलब science for women a technology and innovation, ठीक है ना। स्वाति आपके क्लास में या फ्रेंड सर्कल में स्वाति नाम का है अगर कोई, तो उनको बताओ तुम्हारा फुल फॉर्म ये है। आगे, आईसीसी अंडर 19 विश्व कप का खिताब किसने जीता? तो इसको जीत लिया है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हरा करके जीत लिया है। भारत इस बार भी इसमें भी उपविजेता रहा। भारत आईसीसी वर्ल्ड कप में भी उपविजेता रहा था, ऑस्ट्रेलिया से ही वो भी आ रहा था, ठीक है ना, ध्यान रखना। ऑस्ट्रेलिया ने टी ट्वेंटी भी जीता इस बार का, अंडर 19 भी जीता, वर्ल्ड कप भी जीता, महिलाओं वाला भी जीत लिया, ठीक है। आगे, तो चौथी बार ये जीता हुआ भारत उन्यासी रनों से हार गया। हालांकि भारत इस सेक्शन, इस टूर्नामेंट का पांच बार का विजेता है, सबसे ज्यादा बार। दक्षिण अफ्रीका में आयोजन हुआ था, आयोजन आपसे पूछा जाएगा। पेटीएम ई कॉमर्स का नाम बदल करके क्या रखा गया? तो इसका नाम अब हो गया पाई platform. Pi platform, Paytm e commerce. देखो पेटीएम के कई यूनिट है, ध्यान रहे पेटीएम के <coughs> कई यूनिट। <coughs> पेटीएम पेमेंट बैंक है जिस पर आरबीआई ने बैन लगाया है, पेटीएम पेमेंट बैंक पर आरबीआई ने बैन लगा दिया। पहले तो उनतीस फरवरी डेडलाइन थी, उसके बाद अब वो डेडलाइन बढ़ करके पंद्रह मार्च हो गई है, है ना, इसीलिए वो क्वेश्चन नहीं लिया मैंने। पेटीएम जो है इसी का ही है, पेटीएम कॉमर्स बैंक। तो पेटीएम जो ई कॉमर्स था, सॉरी कॉमर्स बैंक नहीं, पेटीएम ई कॉमर्स, तो पेटीएम ई कॉमर्स जो था इसी को अब पाई प्लेटफॉर्म के नाम से रीब्रांड किया जाएगा। आठ फरवरी 2024 को ये घोषणा हुई है। आगे, किस मंत्रालय ने दूर दराज के गांवों में अपार पहल शुरू की? अपार, अपार आईडी आपने जरूर सुना होगा। अपार आईडी के बारे में आपको बता चुका हूं। One nation one student ID है, इसमें एक स्टूडेंट का पूरा पूरा कायाकल्प, पूरा पूरा मतलब कि उनका क्या स्कोर कार्ड रहा है, कौन कौन सी डिग्री है, कौन कौन सा डिप्लोमा है, कौन कौन से मेडल्स वगैरह पाए हुए हैं, क्या क्या अचीवमेंट है, सब इसी आईडी पर रहेगा। तो एक स्टूडेंट की एक आईडी, पूरा पूरा प्रोफाइल रहेगा इसमें। तो ये पोर्टल पहले ही शिक्षा मंत्रालय चला रही है, लेकिन अभी रिमोट एरियाज में, दूर दराज के गाँव में इसे लॉन्च कर दिया गया है शिक्षा मंत्रालय के द्वारा, ठीक है ना।
डिजिटल स्टोरेज है, APAAR ID, one nation one student ID भी इसे कहते हैं। आगे इसका फुल फॉर्म अगर पूछा जाएगा तो आप बताना automated permanent academic account registry. अगला, हाल ही में पीएम मोदी ने किस देश की यात्रा में अहलान मोदी कार्यक्रम में हिस्सा लिया? अभी शुरुआत में ही मैंने आपको बता दिया यूएई के बारे में सारा कुछ डिटेल में मैंने एक ही पेज में बता दिया है, उसको आप रीड कर लेना। जो लोग अभी जुड़े रहे हो शुरू से वीडियो देख लो। गुरुजी पेटीएम का साउंड भी बंद हो जाएगा? नहीं भाई, पेटीएम चलता रहेगा, पेटीएम में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। पेटीएम पेमेंट बैंक में प्रॉब्लम आई है, पेटीएम पेमेंट बैंक में प्रॉब्लम आई है, तो ये बैन हुआ है, ये चलता रहेगा, ठीक है। पेटीएम करो और करते रहो। उन्होंने स्लोगन भी अपना नया लॉन्च कर दिया है। तो यहाँ यूएई में हुआ था अहलान मोदी कार्यक्रम, और मैंने आपको बताया भारतीयों को ये संबोधित किए वहां पर जाकर के, और जितनी भी चीजें थे मैंने आपको सब लगभग बता दी हैं अभी। तो यूएई कहाँ पर है? अपने प्यारे भारत से आप देखोगे तो यहाँ पर यूएई आपको मिल जाएगा, पड़ोसी ही है समझो एक प्रकार से। 2026 तक दुनिया की पहली एयर टैक्सी कौन शुरू करेगा, ये भी मैंने आप, अभी आपको बता दिया। उसी एक पेज में जब मैंने यूएई वाला पूरा पूरा सब कुछ बताया ना, उसी में सब कुछ इसको सबको कवर करा दिया था मैंने। दुबई दुनिया की पहली एयर टैक्सी शुरू करेगी, ये एयर टैक्सी सेवा शुरू होगी और ये वहां पर होगी। 321 किलोमीटर प्रति घंटा की इसकी रफ्तार होने वाली है। किसकी जयंती पर 13 फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया? तो 13 फरवरी को दो महत्वपूर्ण दिवस मनाए जाते हैं। एक तो मनाया जाता है विश्व रेडियो दिवस, विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है, और एक इसी दिन मनाया जाता है राष्ट्रीय महिला दिवस। राष्ट्रीय महिला दिवस हम लोग मनाते हैं सरोजनी नायडू जी की जयंती पर। ये भारत की पहली महिला राज्यपाल भी थी, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनी थी, तो ये भारत में राज्यपाल बनने वाली पहली महिला थी। साथ ही साथ में इंडियन नेशनल कांग्रेस जब चल रहा था स्वतंत्रता के दौरान, आंदोलन के दौरान, उसकी ये पहली भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी सरोजनी नायडू, ठीक है ना। इनका भी नाम याद रखना उस हिसाब से। और भारत की कोकिला ये कही जाती हैं। अगला, हाल ही में किसने पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना का उद्घाटन किया, अनावरण किया? तो उद्घाटन अनावरण हो तो तुरंत पीएम मोदी लगाना आपको। पीएम सूर्य घर मुफ्त बिजली योजना जो है इसको पीएम मोदी ने लॉन्च किया है। इस योजना के तहत क्या होगा, 300 यूनिट तक की बिजली मुफ्त दी जाएगी। 300 यूनिट तक की बिजली मुफ्त दी जाएगी, लेकिन किसको? उसको जो रूफ टॉप, सोलर रूफ टॉप लगवाया होगा, यानी सोलर पैनल लगवाया होगा, उसको दी जाएगी, ठीक है ना। 300 यूनिट तक की बिजली मुफ्त, तो जिससे बढ़ावा मिल सके इसको, क्योंकि अपन लोग ने भी टारगेट रखा है ना कि दो हजार, दो हजार सैतालीस तक हम लोग को होना है ऊर्जा स्वतंत्र, ऊर्जा स्वतंत्र होना है, यानी कि एनर्जी इंडिपेंडेंट होना है। ऊर्जा स्वतंत्र का मतलब ये नहीं कि एनर्जी फ्री हो जाओ, मतलब एनर्जी ही नहीं, नहीं, ऊर्जा स्वतंत्र मतलब कि हम लोग अपने ऊपर हो जाएंगे निर्भर, हम लोग जो तेल वेल खरीदते हैं ना ये सब नहीं खरीदेंगे। उसके बाद हालांकि हालांकि एक डील अभी कतर से हुई 2048 तक के लिए, और 2047 में स्वतंत्र की बात कर रहे हैं। चलो देखो जो भी होता है, अपने नाविकों को छुड़ा, अपने नौसैनिकों को छुड़ाना था तो कर लिए डील।
कुछ कुछ चीजें फंस जाती हैं। 2070 तक हम लोग क्या हो जाएंगे, 2070 तक, हाँ 2070 तक क्या हो जाएंगे, कार्बन मुक्त हो जाएंगे। अच्छा बढ़िया पॉइंट है ना ये कि 2047 तक हम लोग हम लोगों ने टारगेट बनाया ऊर्जा स्वतंत्र का और डील करके चले आए 2048 तक के लिए कि हम 2048 तक आपसे खरीदेंगे। ठीक है, चलिए, हालांकि इसमें यह भी बात की गई प्राकृतिक गैस ज्यादा खरीदेंगे, तो प्राकृतिक गैस भी हो, होता है, लेकिन एनर्जी तो है ही ना, दूसरे से खरीद ही रहे हैं ना। पचहत्तर हजार करोड़ रुपए से अधिक का निवेश इसमें किया जाएगा, पीएम मोदी ने शुरू किया हुआ है। आगे, नीति आयोग ने बंजर भूमि को बदलने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया? तो नीति आयोग के द्वारा बंजर भूमि को यूजफुल बनाने के लिए ग्रो नाम से पोर्टल लॉन्च किया गया है। नीति आयोग के द्वारा ये किया गया है, जो टिकाऊ भूमि है इनका उपयोग किया जा सके। 2030 तक ऐसे 26 मिलियन हेक्टेयर खराब भूमि को बहाल करने का लक्ष्य है। नीति आयोग के बारे में जानते हो आप, 1 जनवरी 2015 को स्थापित हुआ था, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है, सीईओ हैं बीवीआर सुब्रमण्यम, अध्यक्ष हैं, उपाध्यक्ष हैं सुमन केबेरी और अध्यक्ष हैं पीएम मोदी। किस राज्य सरकार ने युवाओं को ब्याज मुक्त ऋण देने के लिए स्वयं नाम की पहल शुरू की? तो स्वयं नाम का पहल इसको शुरू किया है ओडिशा गवर्नमेंट ने। 1 लाख लोगों को 1 लाख रुपए तक का इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा, तो ओडिशा सरकार ने इसकी घोषणा की है। नवीन पटनायक जी यहाँ के सीएम हैं, उन्होंने अनाउंस किया हुआ है। क्लियर। आगे, एआई पावर्ड सड़क सुरक्षा के लिए 9वां गवर्नमेंट पुरस्कार किसने जीता है? तो मैंने अभी आपको बताया हुआ है, उसी यूएई वाले पेज में बताया था इसको कि भारत ने, भारत ने आई रास्ते पहल के लिए, आई रास्ते पहल के लिए जीता हुआ था ये अवार्ड, आई रास्ते पहल के लिए, ठीक है ना। तो भारत ने ये अवार्ड जीता 9वां गवर्नमेंट पुरस्कार। कहां पर? जो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट हुई अभी 12 से 14 फरवरी को यूएई में, वहीं पर ये अवार्ड जीता है आई रास्ते पहल के लिए, ठीक है जी। चलिए, ये पूरा डिटेल्स है। आगे, हाल ही में निम्न में से किसने राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार का नाम बदल दिया है? राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार का नाम बदल करके रखा गया, क्या रखा गया है? तो आप बताओगे आ, किस राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, अरे यार, तो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में दो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार का नाम बदला गया है, इंदिरा गांधी पुरस्कार और राष्ट्रीय एकता पर सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म के लिए नरगिस दत्त पुरस्कार। इन दोनों में से क्या किया गया है, इन दोनों का नाम हटा दिया गया है, है ना। इंदिरा गांधी पुरस्कार जो दिया जाता था उसमें इंदिरा गांधी जी का नाम, और जो नरगिस दत्त पुरस्कार दिया जाता था इसमें नरगिस दत्त का नाम हटा दिया गया है। ये नेशनल फिल्म अवार्ड्स की बात की जा रही है और इस अवार्ड से ये नाम हटाए गए। नेशनल फिल्म अवार्ड आपको पता है भारत सरकार द्वारा दिया जाता है, राष्ट्रपति भवन में राष्ट्रपति जी आकर के देते हैं अवार्ड।
दादा साहब फाल्के पुरस्कार भी इसमें दिया जाता है, लेकिन इसकी नगद जो पुरस्कार राशि है वो अब बढ़ा दी गई है, ठीक है ना, दस लाख से बढ़ा करके पंद्रह लाख रुपए कर दी गई है। और भी जो कुछ अवार्ड दिए जाते हैं श्रेणियों में, इनको भी बढ़ा दिया गया है और सिल्वर मेडल विजेताओं के लिए भी बढ़ा दी गई है। तो ये कुछ मतलब पुरस्कार धनराशि बढ़ाई गई है और कुछ नाम भी बदले गए हैं। लास्ट क्वेश्चन, पीएम मोदी की ने यात्रा के दौरान भारत और यूएई के बीच कितने समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो पीएम मोदी जी यात्रा के दौरान भारत और यूएई के बीच दस समझौते पर हस्ताक्षर किए, ये भी बात मैंने अभी आपको बताई थी, ठीक है ना, उसी वाले पेज में। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि यूएई के नाम से एक अलग से इसे पेज बना लेना, जितना भी अभी भारत सरकार सम्मेलन के दौरान बहुत सारी न्यूज यहाँ से निकल करके आई है, तो वो सारी न्यूज उस एक बॉक्स में लिख डालना अपने नोट्स में, ठीक है ना, इससे आपका तैयार हो जाएगा। तो ये पैंसठ क्वेश्चन थे इस महीने के और अभी एक तारीख से पंद्रह तारीख के फरवरी के। आई होप आपको ये इन्फॉर्मेटिव लगी होगी सेशन, पसंद आई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक क्लास देखने के लिए, और इसको लाइक कर देना, जितने लोग लाइक नहीं किए हो वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो अपने साथियों के साथ। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। टेलीग्राम पर इसकी पीडीएफ भिजवा दूंगा, टेलीग्राम से आप पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर लो, कोई भी नया नोटिफिकेशन आएगा आपको यहीं पर भेजा जाएगा, ठीक है। Thank you so much, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।